नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। आज हम लोग सीखने वाले हैं कि अवकलज के अनुप्रयोग से संबंधित यदि कोई सवाल दिया गया है तो उसको कैसे हम लोग हल करेंगे। देखिए, आपके स्क्रीन पे सवाल दिख रहा है। सवाल है कि वृत्त के क्षेत्रफल के परिवर्तन की दर इसकी त्रिज्या आर के सापेक्ष ज्ञात कीजिए, जबकि पहला जो इसमें दिया गया है ए नंबर करके त्रिज्या आर जो है तीन सेंटीमीटर है और बी नंबर सवाल जो दिया गया है आर का मान जब चार सेंटीमीटर है तब जो है क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर जो है त्रिज्या के सापेक्ष ज्ञात करना है। तो चलिए पहला जो सवाल है इसमें ए नंबर हल किया जाए। क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर पूछा गया है। पहले का ए नंबर सवाल हम लोग हल कर रहे हैं, बनाते हैं। देखिए, तो वृत्त का क्षेत्रफल जो है मान लेंगे हम लोग कि माना वृत्त का क्षेत्रफल ए है, लिख लिया जाए, माना वृत्त का क्षेत्रफल ए है, तो समझिएगा। फिर हम लोग यहाँ कह सकते हैं कि ए बराबर, चूंकि वृत्त का क्षेत्रफल के लिए सूत्र क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। अब इसमें परिवर्तन की दर निकालना है, किसके सापेक्ष, आर के सापेक्ष। तो क्या करेंगे हम लोग, दोनों पक्षों का एक्स के सापेक्ष अवकलन कर लेंगे। दोनों पक्षों का एक्स के सापेक्ष, दोनों पक्षों का हम लोग यहाँ देखिए किसके सापेक्ष कहा गया है, त्रिज्या के सापेक्ष निकालना है, तो दोनों पक्षों का हम लोग आर के सापेक्ष, किसके सापेक्ष, आर के सापेक्ष अवकलन कर लेंगे। तो दोनों पक्षों का आर के सापेक्ष अवकलन करने पर, जब अवकलन करेंगे हम लोग तो बनेगा d d r of A is equals to pi तो अचर है ना, into d d r of r square. R square का जब हम लोग आर के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो ये टू आर बन जाएगा, तो इसको लिख लिया जाए ऐसे ही d d r of A is equals to pi, और ये बन जाएगा आर स्क्वायर का अवकलन टू आर, यानी कि मिलेगा हम लोगों को अवकलज d d r of A बराबर टू पाई आर. तो यहाँ हम लोगों ने देखिए क्षेत्रफल में परिवर्तन किसके सापेक्ष, आर के सापेक्ष, क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर ज्ञात कर ली। अब पूछा यह गया है कि जब आर का मान तीन सेंटीमीटर है तब ज्ञात कीजिए कि परिवर्तन की दर क्या होगी। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, जहां आर है d d r of A और इसमें आर के जगह हम लोग रख लेंगे तीन सेंटीमीटर, रखा जाए तो टू पाई इंटू आर के जगह तीन रख लेंगे। हल करेंगे हम लोग तो मिल जाएगा, देखिए यहाँ टू पाई इंटू थ्री गुणा कराएंगे सिक्स पाई बनेगा, तो D D R of A R बराबर तीन सेंटीमीटर पर क्या बन रहा है, सिक्स पाई, सिक्स पाई बन रहा है। और ये किसमें परिवर्तन की दर है, क्षेत्रफल में। तो क्षेत्रफल का मात्रक क्या हो जाएगा, तो यहाँ देखिए चूंकि त्रिज्या सेंटीमीटर में है तो क्षेत्रफल का मात्रक हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। और किसके सापेक्ष निकाले हैं हम लोग परिवर्तन, त्रिज्या के सापेक्ष, तो प्रति सेंटीमीटर। यहाँ सेंटीमीटर से सेंटीमीटर को कटाएंगे नहीं हम लोग, ऐसे ही छोड़ देंगे क्योंकि इसमें कटाया नहीं जाता है। तो आप लिख लेंगे इस तरह से कि जब त्रिज्या जो है तीन सेंटीमीटर है तो वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर कितना होगा, सिक्स पाई सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति सेंटीमीटर होगा। इसी तरह से पहले का जो बी नंबर सवाल है इसमें आर का मान जो है दे रखा है कितना, चार सेंटीमीटर। तो पूरा हूबहू इसी तरह से सवाल बनता आएगा। बस इसमें जहां हम लोगों ने आर के जगह तीन रखा है, इसमें हम लोग रख लेंगे ऐसे D D R of A और इसमें आर के जगह रखेंगे चार सेंटीमीटर। तो आप देखिए यहाँ रखे तो क्या बनेगा, टू पाई और आर के जगह चार रखेंगे तो टू पाई इंटू फोर क्या बन जाएगा, एट न, एट पाई सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति सेंटीमीटर। ऐसे आप सवाल को हल कर लेंगे। ऐसा जब भी सवाल मिलेगा आप इसको बिल्कुल आसानी से हल कर लेंगे। ये अवकलज के अनुप्रयोग से है, यानी कि अवकलन का प्रयोग करके हम लोग सवाल को हल कर रहे हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। ये जो सवाल मैंने बताया आपको कैसा लगा, यदि सवाल समझ में आया हो, वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ यदि अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले प्राप्त हो जाए। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।